दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PATHSHALA WITH KK में। देखिए दोस्तों, बिहार सब इंस्पेक्टर का भी रिजल्ट आया है पीटी का, बहुत सारे लोगों का इसमें रिजल्ट हुआ है। उनके लिए दो तीन बातें हैं जो मेंस अगर निकालना चाह रहे हैं तो ये तीन चार बातें हैं, उसको जरूर ध्यान रखिएगा, हल्के में मत लीजिएगा दोस्तों। थोड़ी सी गलती आपको बहुत बड़ा नुकसान दे सकती है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, हर चीज़ को अच्छे से मैं बताऊंगा और क्यों इन चीज़ों को करना ज़रूरी है ये चीज़ आप समझिए। सबसे पहले तो मैं बात करूं कि इसमें देखिए 20 क्वेश्चन जो होगा वह मैथ और रीजनिंग का होगा। तो कोई भी छात्र, कोई भी अभ्यर्थी इसको हल्के में ना लें कि 20 ही है हम कर लेंगे इजीली, नहीं हो पाएगा। आपको अभी से ही प्रयास करना होगा। कहने का मतलब यह है कि आप प्रतिदिन मैथ और रीजनिंग का अभ्यास करिए, मैथ और रीजनिंग को कंटिन्यू रखिए, तभी आप एग्जाम में कर पाएंगे। और नहीं तो एग्जाम का एक अलग ही प्रेशर होता है, आपको सब कुछ आते रहेगा, लेकिन जब एग्जाम में आप बैठेंगे एग्जामिनेशन हॉल में तो एक अलग ही प्रेशर, अलग ही दबाव रहता है जो आपको परेशान करते रहता है। आप जिस क्वेश्चन को करने लायक भी होते हैं तो उसमें भी आपको डर सा लगने लगता है, ये हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। इससे कैसे बचना है, अभी से ही आप प्रयास करिए, अभी से ही आप रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चंस लगाइए, मैक्सिमम लगाइए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा लगा सकते हैं। दूसरी बात मैं बताने वाला हूं कि सिलेबस में कहीं करंट अफेयर का जिक्र नहीं है, लेकिन कभी-कभी आयोग ये खेल खेलती है कि कुछ क्वेश्चंस करंट अफेयर के भी दे देती है, तो ऐसे में रिस्क नहीं लेना है, करंट अफेयर भी थोड़े बहुत मात्रा में देखते रहना है, ठीक ना, थोड़े बहुत मात्रा में देखते रहना है, ताकि अगर चार पांच क्वेश्चन आए भी तो आप इजीली कर लें। तीसरा, इसमें देखिए साइंस और पॉलिटी के क्वेश्चन ठीक ठाक पूछे जाएंगे, अच्छी संख्या में पूछे जाएंगे, तो साइंस और पॉलिटी विशेष रूप से पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, है कि नहीं। साइंस और पॉलिटी, पॉलिटी तो मैं कराया हूँ बिहार पुलिस के लिए, जब मैं क्लास करा रहा था तो उसमें पॉलिटी मैं कराया हूँ। पॉलिटी आप वहाँ से भी कर सकते हैं या तो फिर आप कोई भी अच्छी बुक से आप कर ले सकते हैं। पॉलिटी कहीं से भी आप करिए, लेकिन करिए। साइंस भी उसमें विशेषकर आप बायोलॉजी और फिजिक्स पर ध्यान दीजिएगा, इन दोनों से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलता है, तो इन दोनों को विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। दो बातें मैं और बताना चाहता हूं इसके अलावा, कौन सी दो बातें हैं ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। देखिए अब एग्जाम में ज़्यादा समय नहीं है, या फरवरी के लास्ट में आपका एग्जाम हो ही जाएगा, तो ऐसे में आपको प्रैक्टिस सेट निरंतर लगाना चाहिए। जी हाँ, प्रैक्टिस सेट निरंतर, और मैक्सिमम जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस सेट लगाएंगे फायदा आपका उतना होगा।
क्यों लगाना होता है प्रैक्टिस सेट? प्रैक्टिस सेट आपका क्या फ़ायदा करेगा? तो देखिए, प्रैक्टिस सेट फ़ायदा ये करता है कि एग्जाम में जो आप इजी क्वेश्चन गलत करते हैं, जो हल्का हवा क्वेश्चन गलत करते हैं, जो निकलने के बाद एग्जाम से निकलने के बाद कहते हैं कि अरे ई वाला का ई होगा कि ई होगा, है ना, उस हल्का हवा क्वेश्चन को गलत होने से बचाता है आपका प्रैक्टिस सेट। जब आप प्रैक्टिस सेट लगाते रहते हैं तब तो प्रैक्टिस सेट कंटिन्यू, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन जितना लगा पाए दिन भर में लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। आखिरी और सबसे महत्वपूर्ण बात, मैं बार-बार कहता हूं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर देखिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लोग नहीं देखते हैं, खामियाजा क्या होता है कि पांच छह क्वेश्चन भी अगर आप प्रीवियस ईयर वाला छूट गया तो आप बहुत पीछे चले गए। आप प्रीवियस ईयर देखते हो तो पांच छह नंबर आपका आसानी से बढ़ जाता, जो कि आप नहीं देखते हैं प्रीवियस ईयर, और पांच छह नंबर आप औरों से पीछे हो जाते हैं और वहीं आप बैक हो जाते हैं, रिजल्ट से पीछे हो जाते हैं। तो प्रीवियस ईयर अवश्य देखिए। प्रीवियस ईयर में मैं बता रहा हूं कि हूबहू क्वेश्चन पूछता है, चार पांच क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर से देखने को मिल ही जाएगा। और वो चार पांच ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो विद्यार्थी बार बार गलती करते हैं, उन्हीं क्वेश्चन को आयोग बार बार आपके सामने प्रस्तुत करता है कि फिर फंसो फिर फंसो, और आप लोग वही गलती करते हैं, प्रीवियस ईयर नहीं देखते हैं, फिर फंसेंगे फिर फंसेंगे, यही होता है। तो इन सब चीज़ों को करिए। अगर आप चाहते हैं कि ये पौने तेरह सौ यानी बारह सौ पचहत्तर में आपका हो रिजल्ट, तो इन चीज़ों को ज़रूर करिएगा। बाकी अगर और कोई जानकारी चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।